एक लड़के को अपने नेबर में रहने वाली लेडी अच्छी लगने लग जाती है उसके बारे में उसने और भी जाना तो बहुत सारे राज बाहर आए Hello friends, आज मैं आपको American Affair 2008 की एक Hollywood movie explain करने वालो ये एक coming of age movie है अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा बिना किसी दरीके explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हम अमारे main character Adam को देख सकते है Adam अपने स्कूल में था वो अपने फ्रेंड से कहता है कि वो लड़का तुम्हें गे बुला रहा है कि इसके बारे में तुम कुछ भी नहीं करोगे वैसे भी तुम कुछ कर भी नहीं सकते इस तरीके से जिडाने के बाद Adam के फ्रेंड ने उस लड़के को बहुत मारा जब ये फाइट खदम हुई तो Adam को भी मारता है Adam है Catholic स्कूल में बढ़ता है तो वहाँ की सिस्टर वहाँ पर आए और इन दोनों को लेकर जाती है इन दोनों को एक दिन के लिए डिटेंशन में डाल दिया गया था Adam का फ्रेंड उससे बहुत ही गुसा था क्योंकि उसकी वज़े से ही फाइट हुई थी Adam भी रेलाइस करता है कि उसका एक करना बहुत ही गलत था तो उसे हो सौरी भी कहता है आज जो फाइट हुई थी इसमें Adam का टीथ तूट चुका है वह घर जाकर इसे गल्यू से चिपका लेता है रात में डिनर करते वाग कुछ न्यूड मैगजिन्स वो पढ़ रहा था तब यह अपनी नेवर पर उसकी नजर बढ़ती है उसकी नेवर हमारी और एक में क्यरेक्टर है जिसका नाम है कैथरीन कैथरीन किसी आदमी के साथ थी उसने कुछ जादा पहना नहीं था एक दिन जब वो घर पर नहीं थी तो जाकर उसका मेल वो लेकर आया इस मेल में उसे प्रेजिडेंट कैनेडी का लेटर मिलता है यह हमारी स्टोरी उस टाइम की है वो जब मेल बढ़कर बाहर आ रहा था तो कैथरीन ने उसे नोटीस किया वो पुछते हैं तुम यहां कर क्या रहे हो एडम ने कहा कि मैं कुछ काम ढूंड रहा हूँ मुझे यूरोप पर ट्रीप पर जाना इसके लिए थोड़े से पैसे अगर मेरे पास होगे तो अच्छा होगा अगर आपके बास कोई काम है तो मैं सब कुछ कर सकता हूँ कैथरीन ने उसे घर में इन्वाइट किया पुछती है तुम क्या कर सकते हो एडम ने कहा क्यूजल जो भी चीज़े होती है घर का काम, गार्डन यह से मैं मैंनेज कर सकता हूँ कैथरीन भी एडम को गार्डन का काम देने के लिए मान जाती है कैथरीन की घर में उसका और प्रेजिडन केनेडी का फोटो था कैथरीन गहती कि वो मैरा फ्रेंड है प्रेजिडन केनेडी का फ्रेंड होना यह बहुत ही बड़ी बात थी एक बार जब Adam की मदर प्रेजिदेंट से मिली थी तो बहुत ही ज़ादा एक्साइट थी Adam राज में हमेशा Catherine को खिड़की से देखता है उसके फोटोस भी लेता है अगली दिन स्कूल में Adam की फ्रेंड फेथ उससे बात करती है उसे लाइक करती थी तो आज शाम उसने अपने घर पर उसे बुला लिया बहाना तो सिर्फ म्यूजिक सुनने का था ये बात कर बात है उससे पहली वहाँ पर सिस्टर आगे Adam के कान कीच कर उसे वहाँ से लेकर जाती है घर आने पर Adam Catherine के पास पोच्छता है उसे कहता है कि आपने मुझे गार्डन का काम दिया था Catherine के घर में Adam ने बहुत सारी पेंडिंज देखी ये सब Catherine की पेंडिंज थी Adam कहता है इसमें तो सिर्फ मुझे कलर दिखाई दे रहे है उसे कुछ भी लोग वेकर आप कुछ भी इसमें दिखाई नहीं देते Catherine कहती है तुम्हें उसमें जो भी देखना है वो तुम देख सकते हो वैसे भी इसका फॉर्म डेड़ हो चुका है इसका मतलब है इस स्लोली स्लोली मर रहा है वो फिर Adam को अपनी गार्डन दिखाने के लिए लेकर गई एक बहुत ही ब्यूटिफुल गार्डन थी पर Catherine कहती है मुझे इससे पूरी तरीके से मिटा देना है इसके बाद वो फिर से प्लान करेगी Adam भी समझ गया कि इस गार्डन के फुल मूर्शा जाते है इस वज़े से Catherine इसे फिर से बनवा रही है Adam गार्डन में काम करने लगया और थोड़ी देर बाद Catherine उसके पास है और वो बहुत ही अच्छे से ड्रेस थी Adam गहता है आप बहुत ही ब्यूटिफुल लग रही हो Catherine हस्ती है और वहाँ से चली जाती है Adam जब रात में घर पर है तो उसकी मदर फादर नोटिस करते है उसके कपड़े बहुत ही जादा खराब है वो Catherine के लिए अब काम करता है इसके बारे में उसने उन्हें बता दिया इस बात से उसकी मदर बहुत ही जादा अफसेट हो गई थी उसे समझाती है कि Catherine एक अलग टाइप की लेडी है तो हमारी तरह नहीं है उसने बहुत ही अलग-अलग चीज़े की हुई है उसे इंडारेक्ली बता रही थी कि Catherine का कैरेक्टर अच्छा नहीं है Adam कहता है कि आपने ही तो कहा था उसने अपने दूरबीन लगा कर देखी तो प्रेसिडेंट कैनेडी को वहाँ देखता है वो इस बात से शौक्ट हो गया अगले दिन गार्डन पर काम करते हो उसने Catherine से कहा कि आप जब बोल रही थी कि प्रेसिडेंट कैनेडी आपका फ्रेंड है तो आपने बहुत ही सच कहा था मैंने कल रात उन्हें आपके घर में देखा Catherine गुस्ता आओकर बोल थी इस बारे में तुम भूल जाओ कभी भी इसके बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए कुछ चीज़े प्राइवेट रखनी चाहिए अडम को अपने पैरेंट से पता चला था कि Catherine का भी एक बेटा था इसके बारे में भी उससे पूछ लेता है Catherine गहती ही कि अब वो तुमारी एज का होता वो बहुत ही स्वीट था Catherine अडम को अपने बेटे का दरा समझती है या Adam को अच्छा नहीं लगता दोनों की बातों से में बता चलता है कि Catherine और उसका हस्बन इन दोनों में फाइट है थोड़ी देर में जब Catherine गह से बाहर गई तो Adam उसका पीछा करता है Catherine आज Lucian से मिलने के लिए गई थी Lucian एक्च्छल में Catherine के एजेंसी के लिए काम करता था इनके एजेंसी इंफ्लुएंशल लोगों को जैसे प्रेजिडन बहुत बड़े बिजनेसमेन इन लोगों को लड़के सप्लाई करने का काम करती है Lucian Catherine को प्रेजिडन केनेडी को कुछ बताने के लिए कह रहा था वो एक पॉलिटिकल बात को लेकर प्रेजिडन को कुछ समझाना चाहते थे पर Catherine की उससे उस तरीके से बात नहीं होती है Catherine कहती है कि वो मेरा कुछ भी सुनने ही रहा उसरा जब वो प्रेजिडन से मिली थी वो लास्ट टाइम था आज शाम फेट ने Adam को अपने घरवर बुलाय था उसके घर पर जाता है ये म्यूजिक सुनते है और फिर किस करने लग गे किस करते करते Adam का दाथ निकला है जो उसने ग्लू से चिपका हुआ था ये फेट को बहुत ही घटिया लगा कहती है इस दाथ को तुम फिक्स करवा दू इसके बाद हम फिर से मिलेंगे जब Adam ने अपने पैरेंट्स को बात बताए कि उसका दाथ तूट चुका है तो उस पर वो बहुत जादा गुसा हो गए थे उन्हें लगता है कि इसके बारे में उसे पहले बताना चाहिए था वो Catherine के घर पर काम कर रहा है तूट के बारे में नहीं बताया इन सब बातों से मदर बहुत ही अपसेट थी Adam भी अपसेट होकर Catherine के घर के बाहर खुम रहा था उसने अंदर देखा कि पार्टी चल रही है वो खिड़की से देखने लग गया तबी Catherine का husband जिसका नाम है Graham यह उसे पकड़ लेता है उसने कहा कि इस तरीकी से नज़र रखना गलत बात होती है मैं तुम्हें जेल में भी डाल सकता हूँ उसे पकड़कर घर के अंदर लेकर आए Catherine अपने friends के साथ ड्रक किये थे Graham उसे कहता है कि तुम्हें हो क्या क्या तुम इतनी दूर क्यों चली गई Catherine गहती है हमारे बेटे की date हो जाने के बाद तुम्हें मेरा खैल रखना चाहिए था Graham भी यही बात चाहता है वो फिर से अपनी family को पाना चाहता है पर इन दोनों में बहुत बड़े जगड़े थे Graham नहीं Catherine को President के साथ intimate होने के लिए कहा था Catherine कहती कि हमने जो भी किया इसके बार में सब लोगों को बता है और सब लोग हम पर रसते है Graham को भी बुरा लगा और वहाँ से चला जाता है अगली दिन Adam ने Graham पर भी नज़र रखी Graham इस बार Lucian से मिल रहा था ये दोनों discuss कर रहे थे कि Catherine का क्या क्या जाए Graham Lucian से कहता है कि Catherine के पास एक diary है उसके साथ जो भी होता है इस सब के बार में उसमें लिखती रहती है ये diary होना एक बहुत ही बड़ा रिस्त था पर एक Catherine के लिएक safety है अगर उसकी agency ने उसे hurt करने की कोशिश की तो सारी चीजों expose कर सकती है इस diary के बार में सुनने के बाद Catherine जब घर पर नहीं थी तो Adam उसके घर में आ जाता है diary को ढून लेता है अजानक से Catherine भी किसी और के साथ वहाँ पर पहुश गई थी Adam closet में चुप गया और उन दोनों को intimate होता देख रहा था उस आदमी के जाने के बाद Catherine ने कहा कि मुझे बताए कि तुम यही हो तुमारा back बहार ही पड़ा था Adam उसे sorry कहता है पर Catherine ने कहा तुम सिर्फ curious थे वो उसे warn करती है कि फिर से यह सब होना नहीं चाहिए आजराद Adam और उसके सब friends की party थी इसमें वो एक game केलते जिसमें Adam और faith को तोनों को एक minute के लिए closet में जाना पड़ता है Adam ने faith से कहा कि मैंने अपना tooth fix करवा लिया इसके बाद वो kiss करने लग गया जिस तरीके से Adam ने Catherine को intimate होता देखा था उसी तरीके से वो faith के साथ भी intimate होना चाहता था पर इस बाद से faith ज़रा uncomfortable हो गई वो उस पर गुस्सा होकर वहाँ से चली जाती है Adam जब घर पर आया तो Catherine की घर से बहुत ही loud music चल रहा था उसे देखने के लिए पहुच जाता है वो बाहरी बारिश में भीक रही थी वो Adam को देखकर उसके साथ घर में आती है वो drink ले रही थी तो उसने Adam को भी drink offer किया इसके बाद वो Adam के साथ paint करने लग गई Adam ने Catherine को kiss करने का try किया पर Catherine ने उसे रोक ले दिया इसके बाद इसनों paint से ही खेलने लग गए सुबा मौर्निंग में हम देखते हैं कि Adam के parent discuss कर रहे थे एक्च्वल में Adam के फादर का एक new जगा पर transfer हुआ था मदर Adam के लिए ज़रा वरीर थी को अकेले उसे किस तरीके से manage करेगी जब वो उसे उठाने के लिए गई तो उसके सारे कपड़े color से भरे हुए थे इस बात पर वो बहुत जादा गुसा हो जाती है पर रात में Catherine के पास था ये बात पता चलने के बाद वो father से कहती है कि अभी के भी उसके पास जाओ उसे कहो कि Adam से कोई भी ओर relationship ना रखे Adam को कोई भी काम करने की ज़रूद नहीं है फादर जब Catherine के पास पोचे तो Lucian वहाँ पर आय हुआ था Lucian उसे बात करता है तो father के बारे में Lucian को सब चीज़े पता थी यहाँ तक कि उनका transfer भी होने वाला है इसके बारे में वो बोल लेता है यह सब बात सुनकर father बहुत ज़्यादा डर गए थे उन्होंने Catherine से कहा कि please Adam को कोई भी काम मत देना Catherine भी इस बात के लिए मान जाती है घर पर आने पर father बी Adam पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए थे वो कहते हैं Catherine से कोई भी relationship अब तुमें नहीं रखनी है तुम school जाओगे और सिधा घर पर आओगे आज Lucian Catherine को समझा रहा था कि तुम president को समझाने की कोशिश करो कुछ ना कुछ तो चीज़े बदलनी चाहिए वरना president को यह बदलना पड़ेगा Catherine समझ गए कि कुछ ना कुछ तो गडबर होने वाली है उसने president को call करकर warn करने की कुशिश की पर उसे पूरी तरीके से उग्नोर कर रहे थे दाथ में वाइट हॉस पर भी जाकर आती है वहाँ के guard से उसने बुचा अगर president को कोई गोली माय रहा हो क्या तुम उसके सामने आ जाओगे guard कहता है मैं मेरी duty honestly करूँगा इसके बाद movie में president Kennedy का assassination हो जाता है Adam को जब यह बात पता चली तो Catherine के पास आया वो बहुत इडिस्टब्ट थी रो रही थी Adam उसे सहार देता है Catherine कहती है इसमें मेरी गलती नहीं थी मैंने उसे warn करने की बहुत कोशिश की थी मोगे का फायदा उठा कर Adam Catherine के साथ intimate होना चाता था पर Catherine गुशा होकर उसे वहाँ से निकाल देती है Catherine को पता चला कि उसकी notebook गायब है यह उसके लिए बहुत important थी वो Adam के घर पर आई पर mother उसे बात करती है Adam उसे मिलने नहीं देती Catherine ने कहा कि Adam के पास मेरी एक चीज है प्लीज उसे वापस करने के लिए कही है घर उपर Catherine से मिलने के लिए उसका अजबन Graham आय हुआ था उसे कहता है प्लीज notebook वापस कर दो इससे तुम बहुत ही safe रहोगी Catherine कहती है कि जब मैंने तुम से शादी की थी तुम बहुत ही अलग person थे अब तुम क्या बन चुके हो Graham कहता है कि resident की date तो होने ही वाली थी वो किसी का भी सुनता नहीं था इसमें किसी की भी गलती नहीं है वो Catherine से sorry कहता है उसने कहा हमारे बेटे की date के बाद मैं सिर्फ तुमें ही दोशी मान रहा था वो एक accident था जिसमें Catherine दोशी नहीं थी Graham ने कहा कि प्लीज मुझे माफ कर दो वो फिर से उसके साथ नहीं जिंदगी स्टार्ट करना चाहता है कहता है हम इन सब से दूर एक अलग country में चले जाएंगे Catherine भी इस बात के लिए मान की शाम में वो Lucian से मिलने के लिए जाती है उससे कहती है तुम्हें notebook में नहीं देने वाली वो notebook मेरी एक safety है अगर मुझे किसी ने भी हाम करने की कोशिश की तो सारी चीजे में expose कर सकती हूँ Lucian कहता है कि मैं उस notebook को ढूंड लूँगा मुझे बता है कि तुमने उसे चुपाई हुई है किसी ऐसे आदमी के पास जिस पर मैं शक भी नहीं करूँगा Lucian को पता था कि डायरी एडम के पास है Catherine इस बात से बहुत ही डर गी Lucian के पास आती है और कहती है प्लीज वो डायरी मुझे वापस करतो अब मैं यहां से चली जाने वाली हूँ Lucian कहता है कि तुम क्यों जा रही हूँ वो गहती कि लाइफ में परपस ढूणने के लिए मेरा बेटा, मेरा आर्ट यह सब चीज़े मेरी लाइफ को मीनिंग देते थे जैसे आप बड़े होते जाते हो तो यह चीज़े आप लूज करते हो यह हमेशे आपको ढूणती रहने चाहिए कुछ न्यू चीज़े ट्राइ करना चाहिए यह एडम के लिए एक लाइफ लेसन था अगली दिन स्कूल से जब एडम जल्दी घर पर आता है तो उसका कमरा देहसनेस पड़ा हुआ था लूशेन घर पर आकर कैथरीन की डायरी लेकर गया था एडम कैथरीन की घर पर पहुचा तो वहाँ लूशेन है उसने उस डायरी को जला दिया लूशेन एडम से कहता है कैथरीन ज़रा डिस्टरब थी उसने अपनी लाइफ अच्छी दरीगे से जीए और लास्टली वो ज़रा कन्फियूस्ट हो कही थी जो तुमने पढ़ा और देखा इसके बारे में किसी को भी मत बताना एडम पुच्छता है कि कैथरीन का है लूशेन ने का कि आज तो तुम मिलने वाले थे एडम उसी जगह बर कैथरीन से मिलने के लिए पहुचा पर कैथरीन की नीचे गिर कर डेथ हो चुकी थी कैथरीन की हस्बन को इसके बारे में पता चलने के बाद उसे भी बहुआ बुरा लगता है पर लूशन की खिलाब वो कुछ कर भी नहीं सकता कैथरीन की डेथ के बाद एडम बहुत अपसेट THा स्कूल में अपनी फ्रेंड्स के साथ उसकी बंती नहीं थी क्योंकि फ्रेंड्स के बीच में उसने फाइट लगाई थी उसके फ्रेंड्स मिलकर उसे बहुत मारते हैं उसने जो भी किया इसका उसे बहुत रिग्रेट होता है गर पर आने के बाद उसे Catherine से एक कुरियर मिला उसने मरने से पहले Adam के नाम पर एक कुरियर कर दिया था इसमें पेंटिंग के अलग-अलग पार्ट्स थे इस पार्ट्स को जोडने के बाद Adam की पिक्चर बनी Catherine के डेट के बाद Adam को समवाट एक क्लोजर मिल जाता है इस experience से हो सिखेगा और आगे बढ़ेगा इससे के साथ ये movie एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इससे like कर दीजेगा ये बहुत सारे movies लेकर आधा रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोट विशन आइकों दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमूग के साथ तो तो दीज लिए धाइंक्यो और आप अपने आपका खेल रखे